ये जो आप तबाही देख रहे हैं ये है cyclone michaung की, जो कि आया है तमिलनाडु में और बे ऑफ बंगाल के इलाके में। इस साइक्लोन यानी इस चक्रवात के आने के बाद से पूरे इलाके में लगातार बारिश हुई है, लगातार तूफान आए हैं और आप देख रहे हैं कि गाड़ियां तक डूब चुकी हैं, लोगों के फ्लोर के फ्लोर पानी के अंदर दब चुके हैं। जो आप तस्वीर देख रहे हैं ये है चेन्नई के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की, जहां सड़कों पर जमावड़ा इतना ज्यादा हो चुका है कि लोगों के लिए वहां से निकलना मुश्किल है और यहाँ तक कि घरों से गाड़ियां तक बही जा रही है। इतना ज्यादा फ्लड चेन्नई में आया है जो दो हज़ार पंद्रह में पिछले बार आया था, कुछ वैसे ही याद दिला रहा है। तो ये पानी का फ्लो कितना ज्यादा है कि गाड़ियां तक बही जा रही है बड़ी से बड़ी, और एक नहीं एक लाइन से इतनी सारी गाड़ियां हैं, कितना फोर्स होगा इस पानी में। और जो अभी तूफान है अब तमिलनाडु से उठ के आंध्र प्रदेश की तरफ जा रहा है। ये जो स्थिति आपने देखी ये है चेन्नई की, और ये क्यों है? क्योंकि cyclone michaung वहां पर आ चुका है। ये साइक्लोन बहुत भयावह है, यानी इस चक्रवात ने अभी तक पांच से ज्यादा लोगों की जानें ले ली हैं और वहां की फ्लाइट्स, वहां का जनजीवन पूरी तरह तहस नहस हो चुका है। मगर बात ये नहीं है कि चेन्नई तक रुका है और ये वहां से आगे बढ़कर अब आंध्र प्रदेश की ओर बढ़ रहा है और शायद वहां से ये इतना मजबूत है कि उड़ीसा तक भी पहुंच जाए, इसलिए उड़ीसा भी अपने आप को रेड अलर्ट में डाल चुका है। तो पहली बात, ये साइक्लोन बना कहाँ और ये साइक्लोन बनते कैसे हैं, क्या इनका रूट है और कैसे ये तबाही मचाते हैं, समझेंगे इस वीडियो में। पहले देखिए कि अभी ये साइक्लोन आया कहाँ है। आमतौर पर भारत के नक्शे को अगर आप देखें तो उसके ईस्ट में आपको मिलता है बे ऑफ बंगाल और उसके वेस्ट में है अरेबियन सी। ईस्टर्न साइड में जो इलाका है बे ऑफ बंगाल का, अगर आप देखें तो इसकी जो ज्योग्राफी है ये कुछ ऐसी है जहां ये तीन तरफ से जमीनों से घिरा हुआ है, तो ये एक संकरा सा इलाका है, जबकि अरेबियन सी एक बहुत बड़े एरिया में फैला हुआ है। तो बे ऑफ बंगाल की ज्योग्राफी, इसका भूगोल कुछ ऐसा है जहां पर चक्रवात बनने की संभावना बढ़ जाती है और इसीलिए आमतौर पर ऐसा माना जाता है कि बे ऑफ बंगाल में बहुत ज्यादा चक्रवात आते हैं अरबियन सी के मुकाबले। इसी कारणवश आपको अक्सर सुनने में आता है कि उड़ीसा में एक साइक्लोन आया है और काफ़ी ज़्यादा बदनाम है उड़ीसा साइक्लोन्स की वजह से, जहां पर काफ़ी ज़्यादा तबाही फैलती है इसकी वजह से। तो उड़ीसा में साइक्लोन्स अक्सर ज़्यादा आते हैं और वेस्ट बंगाल में भी साइक्लोन्स आते हैं। फिर आपको अभी आंध्र प्रदेश और इस बार तमिलनाडु में ये तो ये साइक्लोन्स आए हैं। तो ये राज्य अक्सर ज़्यादा साइक्लोन के प्रोन होते हैं, ज़्यादा खतरा होता है साइक्लोन आने का। और बे ऑफ बंगाल वो इलाका है जहाँ पे हम अक्सर न्यूज़ में भी सुनते हैं। तो इस बार फिर जो साइक्लोन आया यहाँ पर डेवलप हुआ। तो साइक्लोन डेवलप कैसे हुआ पहले ये देखिए। ये साइक्लोन इस इलाके में डेवलप हुआ है तो सीधा प्रभाव इसका पहले तमिलनाडु पे पड़ा और चेन्नई के इलाके पे पड़ा। अगर हम सैटेलाइट इमेजेस देखें जिससे हमें पूरा आइडिया मिले कि किस तरह से यहाँ पर चक्रवाती स्थिति बनी है, तो देखिए इस तरह से बादलों का जो समूह था वो पहले इधर गया और अभी पूरा का पूरा साउथ इंडिया इसकी चपेट में आ चुका है, खासतौर पे साउथ इंडिया का ईस्टर्न कोस्ट। याद रखिए इधर वेस्ट होता है, इधर ईस्ट होता है। कोई भी नक्शा अगर हम देखें तो इतना याद कर लीजिए, नक्शे के अगर आप अपनी दाईं तरफ देखें, अगर आप उसको देख रहे हैं तो नक्शे के दाईं तरफ होता है ईस्ट, नक्शे के बाईं तरफ होता है वेस्ट, ऊपर की तरफ होता है नॉर्थ और नीचे की तरफ होता है साउथ। तो इंडियन पेनिनसुला का जो सदर्न पार्ट है उसके ईस्टर्न साइड में, यानी इस तरफ चक्रवाती स्थिति बहुत ज़्यादा बनी हुई है और ये पूरे एरिया में बहुत ज़्यादा बारिश लाने की संभावना रखती है और ला भी रही है। तो अभी जो क्लाउड्स और रेन है अगर आप देखो तो शिफ्ट करते हुए चेन्नई के इलाके से और ये आप आंध्र प्रदेश की ओर बढ़ता दिख रहा है। तो इस पूरे इलाके में काफ़ी तेज़ बारिश होने की संभावना है, जो ऑलरेडी बहुत तेज़ हवाओं और तूफान से ग्रस्त है। तो यहाँ कई लोगों के जान की, जीवन की तबाही की अंदेशे लगाए जा रहे हैं, क्योंकि इतनी ज़्यादा बारिश में बिजली जाती है। कई लोग जो इलेक्ट्रिक, जो अभी चेन्नई में हुआ उनमें इलेक्ट्रिक्यूशन देखा गया, क्योंकि वो बिजली के खंभे गिरने की वजह से मर गए। दो लोग एक पेड़ के गिरने की वजह से उनकी मौत हो गई। तो ये सारी चीज़ें जो हो रही हैं बहुत ही भयावह है इस रीजन के लिए, और अभी बहुत ज़रूरी है कि भारत की जो डिजास्टर मैनेजमेंट की टीम्स हैं वो तैयार रहे। तो जो अभी स्थिति है कुछ ऐसी सी है कि पूरे साउथ इंडिया की ईस्टर्न कोस्ट पर ये स्थिति बनी हुई है और चक्रवात का जो रास्ता है वो कुछ इस तरह से है कि यहाँ से होते हुए अब आगे की तरफ बढ़ रहा है और इसके साथ साथ तमिलनाडु की से होते हुए आंध्र प्रदेश की ओर जा रहा है। लेकिन क्या ये यहाँ से बढ़कर जो चक्रवात है यहाँ से बढ़कर हमारे ऊपर यहाँ आंध्र प्रदेश से ऊपर उड़ीसा तक पहुंच पाएगा? और क्यों ये चक्रवात बनते हैं जरा ये भी जानते हैं। देखिए, चक्रवात आमतौर पे क्यों बनते हैं? चक्रवात वहां बनते हैं जहां पर एक ओशन का सरफेस मिले और जो कि 26 डिग्री सेल्सियस के आसपास का तापमान होना चाहिए समुद्र का। अगर समुद्र बहुत ज़्यादा ठंडा है या बहुत ही ज़्यादा गर्म है तो वहाँ पे चक्रवात की स्थिति नहीं बनती। तो एक ऐसा ओशन जिसके ऊपर का सरफेस टेम्परेचर ऑलमोस्ट 26 डिग्री सेल्सियस के आसपास हो और इतना सरफेस हो कि वहाँ से पानी ऊपर की ओर की ओर जा सके, और जब समंदर का पानी 26 डिग्री सेल्सियस के के तापमान के ऊपर की ओर बढ़ता है तब वो जाके उस रीजन के आसपास जो बादल होते ठंडे बादल होते हैं उनसे टकराता है ठंडे हवा से, और वहाँ पर क्लाउड का निर्माण करता है। और क्योंकि हवा ठंडी होकर ऊपर की ओर उठती है तो यहाँ का इलाका क्या हो जाता है, खाली हो जाता है, वैक्यूम बन जाता है, यानी यहाँ पर एक लो प्रेशर क्रिएट हो जाता है। अब इस लो प्रेशर को भरने के लिए हवाएं तेजी से बाहर से अंदर की तरफ आती है ऊपरी इलाकों में। नॉर्मली ये नियम है कि जब भी जहां लो प्रेशर होता है उसे भरने के लिए हाई प्रेशर से हवाएं वहां आएंगी, तो इस लो प्रेशर की वजह से ऊपर की हवाएं इस तरफ आती हैं और उसके आसपास हवाएं तेजी से घूमने लगती हैं। अक्सर समुद्री इलाके में जहाँ ज़मीन नहीं होती और वहाँ समुद्र की सतह पे जब लो प्रेशर बनता है तो आसपास की हवाएं इस लो प्रेशर को बढ़ने के लिए आती हैं और जब वो आती हैं तो उसके आसपास घूमने लगती हैं उस इलाके के आसपास, इसीलिए वहाँ पर उनके इस घूमने को, उस वर्ल्ड व्हीलिंग को हम कहते हैं कि यहाँ पर चक्रवाती स्थिति बन जाती है। और जैसे जैसे इस बीच के हिस्से में प्रेशर और कम होता चला है, देखिए यहाँ हवाएं आसपास चक्कर काट रही है लेकिन अंदर तो लो प्रेशर बना हुआ है, तो ये और जितना कमजोर होता जाएगा प्रेशर उतनी इसके आसपास हवाएं तेजी के साथ घूमने लग जाएंगी और घूमते घूमते चक्रवाती स्थिति बन जाती है और फिर ये चक्रवात हवा के साथ मूव करता है। और यही आपको दिख रहा है, ये चक्रवात इसके ऊपर बनते हुए आपको दिखेगा, कुछ ऐसी चक्रवाती स्थिति बनती है। और जो इंडिया में भी आपको दिख रहा है वो चक्रवात यहाँ से शिफ्ट होकर अब बाहर की तरफ निकल रहा है। और ये है चक्रवाती स्थिति जो बनी है पूरे के पूरे कहाँ, पूरे के पूरे साउथ इंडिया के ऊपर। और अभी जिसका शिकार होता दिख रहा है हमें तमिलनाडु, चेन्नई और अब आंध्रा और उड़ीसा में भी इसके जाने की संभावना है। लेकिन जब भी कोई चक्रवात होता है ना, जब इसको मूव करने, जैसे मैंने बोला चक्रवात मूव करेगा, तो जब ये मूव करता है अपने साथ क्या ले जाता है? पानी, हवा। लेकिन ये तभी होगा ना जब जिस जगह के ऊपर है वहां पर पानी और हवा हो, वहां बादल हो। लेकिन जब ये जमीन के ऊपर आते हैं ना, जैसे ये अभी अगर यहाँ पर 200 किलोमीटर पर, पर आवर की स्पीड से अगर ये हवा चल रही है और ये चक्रवात चल रहा है, जैसे ही जमीन पे आएगा इसकी स्पीड घट जाएगी, क्योंकि जमीन पे इसको फिर खींचने के लिए नीचे से पानी नहीं मिलेगा, ना ही बादल मिलेंगे। तो इसलिए लैंडफॉल आने के बाद जब वो जमीन पे पहुंचता है कोई भी चक्रवात, तो उसके बाद वो कमजोर पड़ जाता है तूफान। तो चक्रवात आगे धीरे धीरे और कमजोर पड़ता जाएगा, जितनी दूरी ये तय करेगा उतना ही कमजोर होता चला जाएगा ये चक्रवात। और अगर हम बात कर रहे हैं किसी भी चीज़ की तैयारी की, तो आपकी यूपीएससी की तैयारी कैसी चल रही है? और अगर आप 2025 का टाइम टारगेट कर रहे हैं अपने अटेम्प्ट के लिए, तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको एक बेसिक सपोर्ट सिस्टम मिले जो आपको गाइड करे, बताए कि कौन सा इन्फॉर्मेशन रेलेवेंट है, कहाँ फोकस करना है, और आपको हाईएस्ट क्वालिटी ऑफ क्लासेस मिले, प्लस जो आपको अकाउंटेबल बनाए। इतनी लंबी जर्नी में अक्सर हम भटक जाते हैं, हमारे पास कोई इंसेंटिव नहीं रहता कि आज भी पढ़ें कल भी पढ़ें। हम सोचते रहते हैं कि छः महीने बाद पढ़ेंगे या अभी बहुत टाइम पड़ा है, जबकि टाइम देखते देखते निकल जाता है। ऐसे सिस्टम में हमें ज़रूरत होती है कुछ ऐसे सपोर्ट सिस्टम की जो हमें गाइड करे, हमें अकाउंटेबल बनाए अपनी प्रिपरेशन के प्रति, क्योंकि मोटिवेशन कभी कभी कम पड़ जाती है। और ऐसी हाई क्वालिटी क्लासेस जो आपको चाहिए थी, जो आपको करंट अफेयर्स से लेके पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, हर एक चीज़ बताए, हर एक चीज़ समझाए, एनसीईआरटी से लेके आपको टॉप लेवल तक प्रिपेयर करे आपके एग्जाम के लिए, तो वो हम लेके आए हैं आपके लिए ओनली IAS PW का एक कोर्स फाउंडेशन बैच का, जो टाइटन और संकल्प दो है। टाइटन इंग्लिश में है, संकल्प हिंदी या फिर इंग्लिश में आपको उपलब्ध है और केवल दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में उपलब्ध है। यानी एक बहुत ही अफोर्डेबल क्लास जो बहुत ही हाईएस्ट क्वालिटी आपको एजुकेशन प्रोवाइड करेगी, जो आपकी प्रिपरेशन को पूरी तरह एक ऐसा स्वरूप देगा कि जहां आपको जो भी दिक्कतें हैं, जो भी समस्याएं हैं, लाइव क्लासेस होती हैं, आप देख सकते हैं, आपको पता रहेगा अच्छा कैसे कवर करना है किन चीज़ों को, तो बहुत रेलेवेंट है आपके लिए। तो आपको ध्यान रखना है कि ये कोर्स अगर आप चाहें तो ज़रूर ज्वाइन करें, आपके लिए बहुत रेलेवेंट है। Please look ahead at this course which is your UPSC foundation course for 2025। इसके लिंक्स आपको कमेंट बॉक्स में पिन मिल जाएंगे या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो आइए चक्रवात के ऊपर आते हैं कि चक्रवात को जब नीचे अंडर प्रेशर आता है तो आसपास हवा घूमती है और वो हवा का कॉलम जब ज़मीन पे आता है तो उसको वो हवा मिलेगी ना, नहीं मिलेगी ना वाटर मिलेगा ना हवा मिलेगी, वो प्रेशर नहीं बन पाएगा। तो इसलिए ज़मीन पे जब भी कोई साइक्लोन उतरता है तो वो धीरे धीरे कमज़ोर होता चला जाता है। वरना अगर यही साइक्लोन जितना मजबूत समंदर में है उतना ही साइक्लोन अगर मजबूत ज़मीन पे होता तो पूरे नॉर्थ इंडिया को तबाह कर देता है, या साउथ इंडिया को तबाह, यहाँ से जाते जाते हर इलाके को तबाह करते हुए जाता है। पर लैंड के ऊपर आने के बाद ना ही इनको वो सोर्स ऑफ वाटर मिलता है, ना ही वो एनर्जी मिलती है जिसको पुश कर सके आगे की तरफ, इसलिए डाई डाउन कर जाते हैं, जल्द ही ये साइक्लोन कमज़ोर पड़ जाते हैं। तो इसीलिए जो ये साइक्लोन है हम उम्मीद कर रहे हैं कमज़ोर पड़े, लेकिन इसकी खास बात यह है कि अभी तक चेन्नई से लेकर आंध्रा तक घुसने में ये पूरी तरह मजबूत रहा है। और अगर आप देखें ना आसमानी तस्वीर कैसे दिखती है, तो पहले कुछ ऐसा था, अब ये बादल सारे के सारे इस रीजन में आ चुके हैं। बादल ऑब्वियसली इस हवा के पुश के साथ इंडियन लैंड की तरफ खिसक रहे हैं। कहा ही जाता है कि जो बे ऑफ बंगाल, इसमें साल में चार साइक्लोन तो आते ही आते हैं, जबकि अरेबियन सी में एक आता है जो ज़्यादा स्ट्रांग होता है बे ऑफ बंगाल के मुकाबला। लेकिन अब वहाँ अरेबियन सी में भी समुद्र में काफ़ी ज़्यादा चक्रवात आने शुरू हो गए हैं क्योंकि क्लाइमेट चेंज हो रहा है। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि इंडिया की प्रिपरेशन रहे इससे लड़ने के लिए। उड़ीसा ने सक्सेसफुली क्लाइमेट चेंज से और बढ़ते हुए चक्रवातों से लड़ने के लिए अपने आप को कुछ हद तक तैयार कर लिया है। उसी प्रकार से ज़रूरत है कि हम हमको तैयार रखें और जो कम्युनिटी है वो खुल के सामने है, जो हमें तमिलनाडु में दिख भी रहा है। जिन भी घरों में के पास स्पेस है वो उनको अपने घरों में रहने बुला रहे हैं और कॉलेजेस ने दरवाजे खोल लिए हैं, क्योंकि लगातार यहाँ तबाही की स्थिति बनी हुई है, लोग परेशान हैं, भटक रहे हैं। तो इसलिए लोगों ने कम्युनिटी लेवल पे भी काम करना शुरू कर दिया। और नेशनल डिजास्टर रिलीफ फंड जो है, एनडीआरएफ डिजास्टर रिलीफ फोर्स जो है, उनको भी लड़ने की ज़रूरत है, वो भी तैयार रहें। और बिल्कुल अभी कई टुकड़ियाँ उड़ीसा में, कुछ आंध्र प्रदेश में और कुछ तमिलनाडु में जा चुकी हैं, जो लोगों की जितनी हो सके सहायता कर रही हैं। और हमें अपने इंफ्रास्ट्रक्चर पर भी काम करना पड़ेगा कि वो ऐसे किसी भी क्लाइमेटिक डिजास्टर से लड़ने के लिए तैयार है। और जब जैसे जैसे क्लाइमेट चेंज बढ़ेगा हमें और समस्याएं दिखाई देंगी। और इसीलिए जैसे गवर्नमेंट ने भी कहा है कि मगरमच्छ तक आपको अगर दिख रहे हैं तो पानी से दूर रहिए, बिजली का कनेक्शन ध्यान रखिए। और यहाँ तक कि बिजली विभाग कोशिश कर रहा है कि बिजली का कनेक्शन वहाँ वहाँ चालू रखा जा सके जहाँ पर अभी उसकी ज़रूरत है। आई होप तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में कम से कम लोगों को नुकसान पहुँचे इस चक्रवात का, लेकिन ये चक्रवात बहुत ही भयावह है। तो ये था आज का वीडियो, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, जहां आपने जाना कि चक्रवात कहाँ कहाँ पर पनपते हैं, क्यों पनपते हैं और किस तरह उसका मूवमेंट है, किस दिशा में हो रहा है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Keep on watching GyanKosh and have a nice day.